जय हिंद, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल पर। तो सुप्रीम कोर्ट का जो मामला चल रहा था, जिसकी सुनवाई 11 सितंबर यानी कल की डेट में आपकी होने वाली थी, जो कि आपका चीटिंग का केस था, उसका स्टेटस क्लियर हो चुका है। कल की डेट में जो भी हमारे टी टी, पी टी और पी आर टी के कैंडिडेट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा कमेंट करके इसके स्टेटस के बारे में पूछ रहे थे, तो स्टेटस बिल्कुल क्लियर हो चुका है। बहुत ज़्यादा अच्छी खबर नहीं है, एक बुरी खबर निकल कर आ रही है। और जैसा कि हम सभी ने सोचा था वैसा बिल्कुल भी होता दिखाई नहीं दे रहा है। और सीधे तौर से ये जो आपका केस है, कहीं ना कहीं आपके टी टी, पी आर टी और पी आर टी कैंडिडेट्स के रिजल्ट पे कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली प्रभाव जरूर डाल रहा है, ठीक है। तो अगर हम बात करें इसके जजमेंट को लेकर के, तो जजमेंट को लेकर के बातें क्लियर हो चुकी हैं और जो भी होगा आपको आगे के वीडियो में देखने को मिलेगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शेयर जरूर कर दें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक जानकारी पहुँचे और उनको भी जानकारी प्राप्त हो। देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर को लेकर के, जैसा कि आप सभी को पता है इसकी कल की डेट में सुनवाई होनी थी और कल चूँकि कई क्षेत्रों में भारी बारिश हुई है और भारी बारिश की वजह से आपकी जो भी सुप्रीम कोर्ट का जो हियरिंग जो होने वाली थी जिस टाइम पे, वो थोड़ा सा पहले डिले किया गया। उसके बाद में इस केस की जो सुनवाई है उसको नेक्स्ट हियरिंग तक इसको रोक दिया गया, यानी कि आपके भारी बारिश की वजह से इसको नेक्स्ट डेट दे दिया गया है। और कहीं ना कहीं ये जो आपका मामला चल रहा है, जो आपका केस जो चल रहा है, जो कि चीटिंग का मामला है, कहीं ना कहीं डायरेक्ट और या इनडायरेक्ट रूप से आपकी कहीं ना कहीं केवीएस के ऊपर प्रभाव जरूर डाल रहा है। और ये केस जो है थोड़ा सा डिले हो गया है और इसको नेक्स्ट डेट दे दिया गया है। तो इस प्रकार से किस क्या कुछ इसका डेट दिया गया है और कब इसकी अगली सुनवाई होने वाली है। और ऐसा तो सोचा गया था कि शायद इसकी सुनवाई जो है आपकी आ, कल की डेट में कंप्लीट हो जाएगी। तो सबसे पहले चलिए हम आपको केस स्टेटस दिखा देते हैं। इसको चेक करने के लिए मैं लिंक दे दे रहा हूँ, ठीक है, कमेंट में लिंक पिन है, आप वहाँ पे जाकर के सीधा लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस वेबसाइट पर पहुँच जाएंगे, जो कि आपकी सुप्रीम कोर्ट के स्टेटस की साइट है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कैप्चा फिल कर लेते हैं और इसको आप खुद भी चेक कर सकते हैं बहुत ईजी तरीके से, ठीक है। मैं आपको सब कुछ पूरी जानकारी प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर डायरी नंबर डालना है। डायरी नंबर आपका है चौबीस नौ सौ बाईस, जो कि मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर देखिए साइड में सबमिट का ऑप्शन दे रहा है, आपको सिंपली सबमिट कर देना है। और ये जो केस था आपका, ठीक है, देखिए रजिस्टर कब किया गया था, फाइल कब किया गया था। देखिए फाइल जब किया गया तो वो तो आपका डेट था तेईस जून दो हज़ार तेईस, लेकिन जब वेरीफाई किया गया वो पाँच अगस्त की डेट थी और सोलह अगस्त को ये रजिस्टर्ड हो चुका था। अभी भी केस की सुनवाई जो है पेंडिंग चल रही है। ग्यारह सितंबर की इस केस की सुनवाई होनी थी, जिसकी सुनवाई दो बेंच कर रहे थे, जो कि जस्टिस विक्रम नाथ हैं और दूसरे ऑनरेबल जस्टिस असनुद्दीन अमानुल्लाह है, ठीक है। और चूँकि स्टेटस की बात करें, देखिए स्टेटस यहाँ पर इसका शो हो रहा है, क्या कुछ इसका स्टेटस निकल कर आया है, चलिए उसको देख लेते हैं। तो अभी के लिए बात करें तो इसमें भारी बारिश की वजह से आपकी नेक्स्ट डेट दे दी गई है, यानी कि अभी फ़िलहाल के लिए हाल फिलहाल में अभी सुनवाई नहीं होगी, इसकी डेट बढ़ा दी गई है। तो यहाँ देखिए स्टेटस शो कर रहा है, चलिए स्टेटस देख लेते हैं। यहाँ पे स्टेटस तो सबसे पहले ऊपर पेंडिंग ही लिखा हुआ है, और यहाँ पर अगर साइड पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर लिखा है सिविल केस लिस्ट ऑन 10 अक्टूबर 2023, यानी कि अब इसकी जो नेक्स्ट सुनवाई होने वाली है वो अक्टूबर में डाल दी गई है, यानी 10 अक्टूबर में। अभी फ़िलहाल के लिए अक्टूबर में दो केस आपके सुनने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो, थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रहे हैं, 10 अक्टूबर की इसकी सुनवाई तक इसको टाल दिया गया है। तो फिलहाल के लिए कारण इसका यही बताया गया कि आपकी जो हियरिंग है वो आपकी भारी बारिश की वजह से, और भी दूसरे कारण रहे होंगे, लेकिन फिलहाल के लिए जो भारी बारिश की वजह से इसकी सुनवाई नहीं हो पाई है। और चूँकि ये आपका केस है टी जी टी, पी जी टी और पी आर टी तीनों को कहीं ना कहीं सीधे तौर से प्रभावित कर रहा है। जो भी होगा इसके मामले में, जो भी इसकी सुनवाई होगी, जो भी इसमें नए अपडेट्स आएंगे आप तक पहुंचाए जाएंगे। तो जो भी बच्चे नए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ये मामला जो आपका था चीटिंग का मामला था और ये केस जो था पूर्ण रूप से आपके केवीएस के ऊपर किया गया था, किसी एक निजी पोस्ट के लिए नहीं किया गया था। बहुत सारे बच्चों का ऐसा भी कहना था कि सर केवल एक ही दो पोस्ट के लिए किया गया है, ऐसा नहीं है, इस पूरे केवीएस के ऊपर किया गया है, ठीक है। इसमें कैटेगरी जब आप जकड़ के चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो इसकी वजह से कहीं ना कहीं आपके रिजल्ट पर प्रभाव जरूर देखने को मिलेगा और रिजल्ट आपका कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा देर होता रहेगा, ठीक है। देखिए उनको अगर केवीएस को रिजल्ट डिले करना है तो उनको कई सारे कारण मिल जाएंगे। फिलहाल के जो भी इससे रिलेटेड जो भी नए अपडेट होंगे, जो भी नई जानकारियाँ होंगी आप तक पहुँचाई जाएंगी। इसके अतिरिक्त आपका जो केस होने वाला है, जो कि सुनवाई होगी 25 सितंबर को, उसकी भी जो भी अपडेट्स होंगी आपको इस चैनल पर देखने मिलने वाली हैं। तो जो भी बच्चे नए हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए इसकी जो सुनवाई है 10 अक्टूबर को होगी। इसके अतिरिक्त एक और केस है जिसकी केस की सुनवाई अक्टूबर को होने वाली है, उसकी डेट क्लियर नहीं है क्योंकि वो अभी शीघ्र में ही 2 सितंबर को वो केस फाइल किया गया है, जो कि थोड़ा बहुत बीएड और बीटीसी के मामले से रिलेटेड है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए बात करें तो आपको बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, जिससे कि इस केस से रिलेटेड जो भी नए अपडेट्स निकल कर आते हैं आप तक पहुंचाया जा सके। और जो भी नए हैं प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर जरूर कर दें, जिससे कि आपके जो भी साथी हैं, जो भी T G T, P G T, P R T के जो भी हमारे एस्पिरेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, उन तक ये वीडियो पहुंचे और उनको भी इस जानकारी से अवगत हो सके, ठीक है। फिलहाल के लिए जो भी अपडेट होंगे आपको इस चैनल पर जरूर देखने मिलेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।